Hello everyone, welcome back to Money Matters. बात करेंगे आज HFCL लिमिटेड के ऊपर, हिमाचल फ्यूचरिस्टिक कम्युनिकेशंस लिमिटेड इस कंपनी का पूरा नाम है। कंपनी बिजनेस क्या करती है मैं उम्मीद करता हूं आप में से बहुत से लोगों को पता होगा, नहीं पता है तो हम आगे इसमें डिस्कस भी करने वाले हैं। लेकिन ध्यान रखिए, इस चैनल पे मैं उन्हीं स्टॉक्स पे वीडियो लाता हूं जिन पे आपके क्वेश्चंस हो या आप कमेंट बॉक्स में जिस कंपनी का नाम टाइप करते हैं। पिछले कुछ दिनों से HFCL के क्वेश्चंस बहुत लगातार आ रहे थे, तो लगा कि इसके ऊपर एक वीडियो आपको जरूर दिया जाना चाहिए। तो आज इस वीडियो में उसी का डिस्कशन करेंगे। कोई भी बाय सेल होल्ड की रिकमेंडेशन हमारी तरफ से नहीं होगी, ना आपको ऐसा समझना है। अपने एडवाइजर से और अपनी बुद्धि विवेक से आपको जरूर काम लेना चाहिए। जब भी हम बात करेंगे इस कंपनी में, हम इन्वेस्टमेंट की, ट्रेडिंग की, या फिर जिनके पास पहले से वो क्या कर सकते हैं, तो हम तीनों सिनेरियो को कंसिडर करेंगे और स्विंग ट्रेड बनती है कि नहीं बनती है उन सब चीजों को भी हम यहां पे कंसिडर करने वाले हैं। आपका भी कोई ऐसा क्वेश्चन हो किसी stock के रिगार्डिंग तो इस कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए कि आपको किस कंपनी के ऊपर अगला वीडियो चाहिए, क्योंकि उन्हीं stock पे वीडियो आएंगे जिन पे आपका कमेंट ज्यादा होगा। और ध्यान रखिए, मेरे पर्सनल ट्रेड और इन्वेस्टमेंट या breakout stock second channel the bull run stocks पे ज्यादातर आते हैं। अब करते हैं इस वीडियो की शुरुआत, देखते हैं कि HFCL में टेक्निकल और फंडामेंटल दोनों क्या बोलते हैं। अगर फंडामेंटली बात करी जाए तो ये कंपनी जो है वो टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड बिजनेस करती है, टेलीकॉम इक्विपमेंट बनाती है, जिसमें optical fibre, optical fibre cable से रिलेटेड बिजनेस भी कंपनी का पार्ट है। मार्केट कैप की बात करें तो कंपनी तेरह हजार करोड़ की मार्केट कैप रखती है। stock का पी थोड़ा सा एक्सपेंसिव नजर आता है। आरओसी आरओई आपके सामने चल रहा है। बात कर लेते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग की, तो वो कम है और इसमें कुछ प्लेज परसेंटेज भी हमें नजर आता है। डेट कंपनी के ऊपर कम है जो कि एक पॉजिटिव पॉइंट है, लेकिन फ्री कैश फ्लो कुछ खास अच्छा नहीं लगता। मार्केट कैप टू सेल्स ठीक ठाक है, पीजी रेशियो भी ठीक ठाक सा नजर आता है। यहां पर अगर हम ईपीएस को भी देखें तो बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव फिलहाल नहीं लगता है। ये बेसिक लेवल फंडामेंटल हुए। अब इसके अगर क्वार्टरली रिजल्ट को हम देखना चाहें तो आप कई क्वार्टर से देखिए, ये जब 2021 के अंदर 86 या 90 करोड़ का प्रॉफिट ला रहा था, उन्हीं प्राइस पे ये stock खड़ा था और आज भी उन्हीं प्राइस के आसपास खड़ा है जो हम चार्ट पे देखेंगे। stock की ग्रोथ देखिए, सेल्स में लगभग 1100 करोड़ से 1400 करोड़ की ये सेल्स जो है वो कंपनी एवरेज कर रही है क्वार्टर के अंदर, और यहां पर प्रॉफिट जो है कंपनी के लगभग 70 से 80 करोड़ के बीच के एवरेज प्रॉफिट जो है वो कंपनी के निकल के आ रहे हैं। अब अगर stock वापस दो ढाई साल बाद अगर हम चार्ट पे देखने जाएं तो एक रेंज को तोड़ने आया है, तो ऐसा क्यों हो रहा है वो हमें समझना होगा। या तो इसमें कोई तेजी आने वाली है, क्योंकि उसका तेजी का पहले रीजन हमें पता नहीं चलेगा, वो रिजल्ट आने के बाद पता चलेगा। और अगर हम इसके ईयरली पीएनएल की तरफ देखने जाएं तो ईयरली पीएनएल भी साफ साफ इंडिकेट करते हैं कंपनी की ग्रोथ काफी पिछले कई सालों में काफी अच्छी रही है। सेल्स के टर्म में इतनी नहीं रही तो प्रॉफिट के टर्म्स में देखिए, प्रॉफिट 300 करोड़ से ऊपर के लगातार कंपनी मेंटेन कर रही है ईयरली बेसिस पे। अगर इस कंपनी की सेल्स ग्रोथ को आप देखेंगे आपको पता चलेगा कि सेल्स ग्रोथ अच्छी खासी नहीं है, ठीक ठाक रही है, लेकिन प्रॉफिट की ग्रोथ आपको सरप्राइजिंगली काफी अच्छी नजर आएगी। stock प्राइस सीएजीआर यहाँ पे काफी अच्छा नजर आएगा और साथ में रिटर्न ऑन इक्विटी भी कंपनी का काफी अच्छा नजर आएगा। अब चलते हैं इसके चार्ट पे। यहां पर मैं आपको कुछ दिखाना चाहूंगा। ये इसका चार्ट आपको दिख रहा होगा, दिस इज द चार्ट जो आपको भी नजर आ रहा है। याद करिए कंपनी ने जो प्रॉफिट लाए थे जून 2021 के आसपास, उन्हीं प्राइस के आसपास से कंपनी लगभग दो ढाई साल से जो वो ट्रेड करते हुए नजर आ रही है। ये इस रेंज के अंदर जो बेचारी कैप होके फंसी हुई है, ना इसके ऊपर जा पाती है ना इसके नीचे आ पाती है। एक बार इसके ऊपर का अटेम्प्ट हुआ और एक बार इसके नीचे का अटेम्प्ट हुआ, दोनों ही फेल्ड हुए, कोई भी सार इसमें नहीं निकला, ना बुल जीते ना बैर जीते, stock वहीं खड़ा है।
याद दिलाना चाहता हूं, बहुत से लोग किसी भी stock को बाय करके जो सोचते हैं कि लॉन्ग टर्म के लिए बैठे रहें, उनके लिए मैं थोड़ी सी स्टोरी दिखाना चाहता हूं इसी चार्ट पे लेकर। ये बीएसई पे इसका चार्ट हमें देखना होगा। मैं कुछ नहीं करूंगा, सिर्फ इसका मंथली चार्ट कन्वर्ट करता हूं, बाकी पिक्चर आपको खुद पता चल जाएगी। ये इसकी पिक्चर जो है अब आपको खुद ब खुद दिख रही होगी। कंपनी का हाई यहां पर जो आपको नजर आ रहा है दैट इज मोर देन पच्चीस सौ पचास रुपए, पच्चीस सौ बावन रुपए का कंपनी का हाई इन मार्च 2000, ईयर 2000 मार्च के महीने में पच्चीस सौ रुपए से कंपनी का हाई, वो stock दो पांच रुपए भी आ जाते हैं। ये stock market की रियलिटी है जो बहुत से लोग नहीं समझते। यहाँ पे सपने बेचे जाते हैं कि आप लगा के बैठ जाओ इतना इतना हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। फंडामेंटली रिसर्च भी जरूरी है, टेक्निकल भी जरूरी है और उसका रिव्यू भी जरूरी है। नहीं करते हो, किसी भी stock को लेके बैठे हो, जैसे स्टोरीज आती है ना, ईयर 2000 में इसमें लगाए होते तो इतने हो जाते, ठीक है हो जाते, लेकिन उसमें आपको ये नहीं बताया जाता कितने ही stock ऐसे हैं जिनको पिक्चराइज किया गया और बाद में ये हालत हुई। अब इस stock में क्या हो सकता है वो हम देखेंगे। ये मंथली चार्ट हमारे सामने नजर आ रहा है। पहले मंथली चार्ट को रिव्यू करेंगे, देन हम वीकली और डेली को भी रिव्यू करने वाले हैं। फंडामेंटली मुझे कंपनी कोई खराब नजर नहीं आती, तो ऐसा भी नहीं है बहुत अच्छे हो, लेकिन हाँ कंपनी अपनी ग्रोथ को मेंटेन कर रही है। जिन प्राइजेस पे थी वहां पे मेंटेन है दो साल से, तो इसको हमें देखना होगा क्या होने वाला है। तो अगर हम इसको मंथली चार्ट में यहाँ पे देखने जाएं, साफ साफ पता चल रहा है कि बहुत अच्छा जो है मंथली चार्ट पे कंसोलिडेशन हुआ है। साथ में अगर आप देखेंगे तो इन लेवल्स के ऊपर जो कि लगभग 85 के आसपास के लेवल थे, इनके ऊपर मंथली क्लोज नहीं आ पा रही थी। This is the first time in January 2024 कि stock उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है, बट ये 31 जनवरी को इसके ऊपर क्लोज करना चाहिए, तभी इसको परफेक्ट ब्रेकआउट माना जाएगा। तब तक ये परफेक्ट ब्रेकआउट नहीं हो सकता। अगर हम रेंज की बात करें तो आप ध्यान से देखिए stock इस रेंज में जो है वो बना हुआ है। यहां पर इसमें नीचे की साइड में इस लेवल पे इंपॉर्टेंस है और ऊपर की साइड में ये लेवल जो है वो इंपॉर्टेंट है। ये दोनों लेवल कौन से हैं? ऊपर की साइड में ये लेवल हो गया एक सौ एक रुपए के आसपास का, एक सौ एक रुपए के आसपास का है, और नीचे की साइड में जो ये लेवल है वो आपके सामने मैं बता दूं, ये लेवल करीब बावन रुपए के आसपास का लेवल जो वो निकल के आता है। तो stock इस रेंज के अंदर जो वो बना हुआ है। अब इस वेव में ना तो इस वेव का हाई इसने तोड़ा ना इसका लो इसने तोड़ा। फिर देखिए क्या होता है, फिर stock एक अगेन एक नई वेव बनाता है, इसके हाई और लो के अंदर जो वो stock कैप हो जाता है। अब इसके हाई को और लो के बीच में stock जो है बैठ जाता है। यहां से stock फर्स्ट टाइम इसके हाई को तोड़ने आता है, यानी कि एक चीज बड़ी क्लियर हो गई कि यहां पे बुल्स का एक्टिव होना हमें नजर आ रहा है, बुल्स यहां पे हावी है, ये हमें नजर आ रहा है। साथ में आपको मैं कुछ डिस्क्लोजर भी दूंगा इस कंपनी के, मेरे, मेरे पास इस कंपनी कितने शेयर्स है वो भी मैं आपको वीडियो में लास्ट में दिखाऊंगा। लेकिन इतना नोट करिए कि मंथली चार्ट का ट्रेंड अभी फिलहाल बुलिश है। मंथली चार्ट का ये जो ट्रेंड है इसमें दो लेवल इंपॉर्टेंट होंगे। शॉर्ट टर्म के लिए लगभग यहां पर मैं लिख देता हूं, शॉर्ट टर्म सपोर्ट जो होगा वो लगभग 78 रुपीस के आसपास होगा। 78 के नीचे आना stock के लिए शॉर्ट टर्म में बेरिश हो जाएगा। अब क्या इसका मतलब ये है वो कभी बुलिश नहीं हो सकता? ऐसा नहीं है। एक बार का जो ट्रेंड होता है वो वीक हो जाता है। जैसे यहां से एक ट्रेंड चल रहा था वो यहां पर कहीं वीक हो गया, उसके बाद stock क्या ऊपर नहीं जाता, जाता है लेकिन वो टाइम लगाता है, नए सेटअप बनने का वेट करना होता है और नए इंडिकेशन आने का वेट किया जाता है। तो शॉर्ट टर्म सपोर्ट 678 रुपीज के आसपास कंपनी का रहने वाला है।
अगर इसी चार्ट को देख के मैं लॉन्ग टर्म सपोर्ट की बात करूं तो लगभग यहां पर रुपीज सिक्सटी टू के आसपास जो है वो लॉन्ग टर्म सपोर्ट हमें इस कंपनी का नजर आता है। तो यानी लॉन्ग टर्म में ट्रेंड खराब कब होता है, जब 62 के नीचे stock अब आ जाएगा तो लॉन्ग टर्म का एक बार ट्रेंड खराब हो जाता है और शॉर्ट टर्म का 78 के नीचे खराब हो जाएगा। ये हमें माइंड में रखना है on monthly chart. Monthly chart का भी फिलहाल डायरेक्शन क्या है, monthly chart is clearly bullish here. Monthly chart को हम क्या कहेंगे, the conclusion is monthly chart bullish है, ये हमें नोट करना होगा। अब बात करते हैं यहाँ पे वीकली चार्ट की कि वीकली चार्ट आज की डेट में क्या बोलता है और फिर हम आगे के डाटा को भी डिस्कस करेंगे। So this is the weekly chart. Weekly chart को मिनिमाइज करते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा करीब दो ढाई साल के आसपास का चार्ट जो है वो हमारे पास अवेलेबल है। इसको अगर हम ध्यान से देखते हैं वीकली चार्ट पे तो आप देखिए कि इन लेवल्स के ऊपर जो है stock ने सस्टेन करने से मना कर दिया था बहुत समय से। ये जो लास्ट सस्टेन हुई थी इस लेवल पे वो लगभग 2022 के स्टार्टिंग में हुआ था, 2022 के स्टार्टिंग में हुआ, उसके बाद में इसके ऊपर सस्टेन नहीं हो पा रहा था। यहां पर अब ये इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है तो एक अपने आप में अच्छा साइन है। तो वीकली चार्ट क्या हो गया, मैं यहाँ पे लिख देता हूं वीकली चार्ट इज बुलिश। ये हमें पता चल गया कि वीकली चार्ट क्या है, बुलिश है, ये हमें क्लियर हो रहा है यहाँ पे, तो इसमें कोई दो राय हमारे पास नजर नहीं आती है। अगर बात कर लेते हैं यहाँ से ऊपर के रेजिस्टेंस की, तो वो हमें देखना होगा कि सबसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस तो एक सौ एक रुपए पे है। इसके ऊपर जाएगा तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस खुलेंगे, उनको हम देखेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट एक सौ एक है। सपोर्ट की अगर बात की जाए तो यहां पर आप देखेंगे कि इन लेवल्स के आसपास जो कि पहले क्या बने हुए थे, रेजिस्टेंसेस बने हुए थे, ये यहां पर रुपीज सेवेंटी एट जो है इस पे भी इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ रहा है। तो वीकली चार्ट पे भी 78 जो है वो शॉर्ट टर्म का इंपॉर्टेंट लेवल है और लॉन्ग टर्म के लिए मैं बात करूं तो यहाँ पे साठ रुपए के आसपास जो है वो इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आता है। तो साठ रुपए के आसपास लॉन्ग टर्म का इंपॉर्टेंट लेवल नजर आता है। तो वीकली चार्ट भी बुलिश है 78 के साथ में, इतना हमें पता चल रहा है। और यहां पर क्या कर सकते हैं उसको हम देखेंगे। अब बात करते हैं ऊपर के रेजिस्टेंसेस की कि एक्चुअल में ऊपर रेजिस्टेंसेस कितने हो सकते हैं। उसके लिए हमें वापस मंथली चार्ट कन्वर्ट करना होगा, उसको समझना होगा। चलिए मैंने इसको मंथली चार्ट को यहाँ पे कन्वर्ट किया। अब इसमें पीछे का डाटा एनालाइज करना होगा कि पीछे एक्चुअल में हिस्ट्री में हुआ क्या था और इसके रेजिस्टेंसेस कौन कौन से हैं। आइए, ये पीछे का डाटा है, इसके इसे हमें अच्छे से देखना होगा और समझना होगा। This is the back data और इसको हम देखते हैं और समझते हैं कि एक्चुअल में हिस्ट्री रही क्या थी। ये देखिए, इस हिस्ट्री को हमें इस तरीके से समझना होगा। यहां पर stock जो है वो नाइंटी रुपीस के आसपास अभी खड़ा है। अगर ऊपर आता है stock तो देखिए सबसे पहला रेजिस्टेंस जो है वो stock के लिए ये रेंज होने वाली है, करीब एक सौ एक रुपए से एक सौ पांच की रेंज। ये सबसे पहले इंपॉर्टेंट यहां पर रेजिस्टेंस होने वाली है। मैं इसको वीकली कन्वर्ट करता हूं ताकि आपको और अच्छे से नजर आ जाए। चलिए इसको वीकली कन्वर्ट करके देखते हैं, शायद वहां पे हमें अच्छे से क्लियर पिक्चर मिल पाएगी। तो ये हमारे सामने लग गया इसका वीकली चार्ट का डाटा। देखिए अगर हम इसको थोड़ा सा इस टाइप से करने जाएंगे तो ऊपर की जो वेव है वो दिखने लग जाएगी और ये चार्ट का डाटा खराब होगा, इसलिए हम इसको इतना ही देखने की कोशिश करते हैं। तो यहां पर देखिए सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो एक सौ एक सौ रुपए से एक सौ पांच की रेंज के आसपास है। सेकंड रेजिस्टेंस जो इंपॉर्टेंट है वो ये वाला होगा। अब ये वाला लेवल कौन सा है, एक सौ बीस रुपए के आसपास। एंड थर्ड इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जो है जो अपसाइड में वो एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस की रेंज होने वाली है। उसके बाद हो सकता है stock आपको एक सौ साठ, अस्सी, दो सौ भी जाता हुआ दिखाई दे, लेकिन तीन इमीडिएट रेजिस्टेंस जो है वो हमने डिस्कस कर ली है यहाँ पे, जिसमें कि सौ से एक सौ पांच रुपए की रेंज सबसे पहला होगी, 120 के आसपास की रेंज सेकंड होगी और 135 से 140 की रेंज जो है वो थर्ड रेजिस्टेंस यहाँ पे निकल के आती है। राइट now stock कहां खड़ा है? नब्बे रुपए पे खड़ा है। अगर हम 140 के लिए भी दाव ठोकते हैं तो ये stock 50 परसेंट की अपसाइड दिखाने वाला हो जाता है। अगर हम 100 से 105 की तरफ जाएं तो भी 15 परसेंट के आसपास का जनरेट हो जाता है लिंक, और यहाँ पे 120 पे जाएं तो लगभग 30 परसेंट अपसाइड का हमें इंडिकेशन नजर आता है नब्बे रुपए से। तो हमें देखना होगा कि हमें करना क्या है। हम ज्यादा पीछे जाते हैं तो ये जो चार्ट है वो देखिए वापस से ऊपर से आना शुरू हो जाएगा। ये रही इसकी डाटा। अब यहां से ऊपर जाता है stock तो और भी तेजी बनती है, बट हम फिलहाल इन तीन रेजिस्टेंस के ऊपर बात करने वाले हैं। कन्वर्ट करेंगे इसको अगेन यहां पर मंथली चार्ट पे। यहां पर आज की डेट में डाटा को देखते हैं कि आज की डेट का डाटा जो है वो हमारे सामने क्या पिक्चर देता है। ये मंथली चार्ट हमारे सामने आया। अब देखते हैं कि हो क्या सकता है, वो हमें समझना होगा कि आज की डेट में क्या हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हम इसमें इन्वेस्टमेंट है या नहीं है उसकी बात करेंगे। अब देखिए जिसका 2000 से इन्वेस्टमेंट है मैं उसको कुछ नहीं कहूंगा, उसको सिर्फ एक ही बात कहूंगा, प्रणाम, और हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन मैं अपना डिस्क्लोजर देना चाहता हूं। This is my screenshot. ये stock जो है मेरे पास चौंतीस रुपए से 300 शेयर्स फ्री वाले पड़े हैं। ये आज के नहीं है, इनको लिए हुए काफी साल हो चुके हैं, लगभग दो ढाई साल हो चुके होंगे इनको। ये मेरे पास फ्री वाले stock पड़े हैं और दो ढाई साल नहीं ज्यादा हो चुके हैं, तीन चार साल हो चुके होंगे इनको। ये हमारे पास फ्री वाले stock पड़े हैं। मैंने जब HFCL में एक बार ट्रेड लिया था, लगभग बीस रुपए के आसपास मैंने एक ट्रेड लिया था और उसमें पैंतीस रुपए के आसपास मैंने प्रॉफिट बुक किया। तो ये जो मेरा दूसरा अकाउंट है जिसका आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं, इसमें मैंने 300 शेयर का लेके छोड़ दिया, क्योंकि मैंने उसमें 10,000 के आसपास का कुछ प्रॉफिट जनरेट किया था, तो 300 शेयर मैंने यहाँ पे लेके उसके छोड़े थे। और बाद में एक कंपनी और ली थी मैंने इसी की तरह, जहां पे मैंने और 10,000 का प्रॉफिट किया, वो अलग कंपनी, उसका नाम हम बाद में बात करेंगे। लेकिन ये मेरे पास उस ट्रेड का जो प्रॉफिट है वो पड़ा है। उस ट्रेड का प्रॉफिट मेरा 3 गुना हो गया। तीस रुपए का मेरा जो प्रॉफिट मैंने लग के रखा था वो अब नब्बे रुपए, वो 3 गुना हो गया। तो ये मेरे फ्री वाले शेयर्स हैं। मेरा डिस्क्लोजर मैं देना चाहता हूं, मैं इसको बेचने के मूड में बिल्कुल भी नहीं हूं, क्योंकि मैंने लेके इसीलिए रखे कि फ्री वाले हैं, पड़े रहेंगे, कोई चिंता नहीं है। तो अब 2 साल 3 साल के बाद देखिए 3 गुना हो चुके, तो मुझे वैसे भी कोई चिंता नहीं है। अब बात करते हैं कि जिनके पास नीचे से लिया हुआ है वो यहाँ पे क्या कर सकते हैं। हम बात कर रहे हैं कि अगर कोई ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, यहाँ पे अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, हम पूरी केस स्टडी को समझते हैं, नीचे से ले रखा है या यहां से ले रखा है तो उसको भी क्या करना चाहिए। देखिए सबसे पहले हमें ये देखना होगा कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं। तो अगर मैं फंडामेंटली को खाली ऐसे ही देखने जाऊं नॉर्मली तो ओके ओके है, कोई बहुत अट्रैक्टिव भी नहीं है, बहुत खराब भी नहीं है, ठीक ठाक फंडामेंटल्स है। टेक्निकल कैसे हैं, मेन खेल यहां पे होगा। टेक्निकल आर सुपर गुड, अभी बहुत अच्छे और बुलिश नजर आ रहे हैं। अब मेरे पास ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो मुझे क्लियर करना होगा, चाहे किसी भी प्राइस से हो, नीचे से ऊपर से, तो मुझे क्लियर करना होगा कि मैं उसको शॉर्ट टर्म के साथ लेना चाहता हूं, शॉर्ट टर्म सपोर्ट के साथ रखना चाहता हूं, तो 78 का मेरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर मैं लॉन्ग टर्म सपोर्ट के साथ रखना चाहता हूं तो रुपीज 62 के आसपास मेरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है। अब मुझे क्लियर करना है कि मेरे को इसको राइड करना है या नहीं करना है। अगर ऑलरेडी ले रखा है तो मान लीजिए मैंने ऑलरेडी ले रखा है और मुझे लगता है कि मुझे 4-5 महीने बाद पैसे की जरूरत होगी, तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट अब ये हो चुका है। मैंने ऑलरेडी ले रखा है और मुझे लगता है कि नहीं, मुझे भी पैसे की कोई जरूरत नहीं है, लॉन्ग टर्म अगर साल दो साल बैठना पड़े मैं बैठूंगा, कंसोलिडेट करता है कर ले, तो 62 मेरा इंपॉर्टेंट यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हो सकता है। ये हमें नोट डाउन करना है HFCL के चार्ट पे, इतना हमें क्लियर होता है। अब बात करते हैं यहाँ पे कोई फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना कर सकता है क्या। तो फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए सबसे पहले क्या देखना होगा, आपको फंडामेंटल्स देखने होंगे। फंडामेंटल्स कैसे हैं, ओके है, मैं बहुत अच्छे नहीं तो बहुत खराब भी नहीं कह सकता।
टेक्निकल की बात करते हैं, अगर टेक्निकल तो टेक्निकल बुलिश है, साफ साफ यहाँ पे बुलिश नजर आते हैं। यहाँ पर भी आपको सेम चीज क्लियर करनी होगी कि आप लेना किस पर्पज से चाहते हो। अगर आप इंपॉर्टेंट सपोर्ट के साथ काम करना चाहते हो, सपोर्ट, तो आपको क्लियर करना होगा शॉर्ट टर्म में सपोर्ट रुपीज 78 अगेन और लॉन्ग टर्म में सपोर्ट रुपीज 62 अगेन, ये आपको क्लियर करना होगा। और अगर आप चाहते हो कि नहीं मैं जो है यहाँ पे बिना सपोर्ट के काम करना चाहता हूं, तो फिर आपके लिए बाय ऑन डिप स्ट्रेटेजी होगी, बाय ऑन डिप। अब मैं पर्सनली बता दूं, मैं इस कंपनी में बाय ऑन डिप की कोई स्ट्रेटेजी खुद होता तो नहीं करता। क्यों नहीं करता, उसका रीजन है कि इससे बेटर इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस भी मार्केट में बहुत है। मेरे पास ऑलरेडी इसके फ्री वाले शेयर्स हैं, तो जिनके पास ऑलरेडी है वो तो लेंगे नहीं। बाय ऑन डिप कौन करेगा, जिसको कंपनी के अंदर की पूरी न्यूज हो या पता हो कि ये कंपनी आने वाले फ्यूचर में बहुत तरक्की कर सकती है। हालांकि इसका बिजनेस ऐसा है कि वो आने वाले टाइम में डिमांडिंग होगा, तरक्की आ सकती है, लेकिन बाय ऑन डिप ये तब किया जाता है जब पूरे मार्केट में ही गिरावट हो और stock भी गिर रहा हो। राइट नाउ मार्केट एकदम अपसाइड पे है, तो यहां पे हम पूरा इन्वेस्टमेंट नहीं ठोक सकते। अगर मुझे लगाना हो तो पूरा इन्वेस्टमेंट मैं एक बार में पूरा नहीं डाल सकता, लगाना ही होता तो मैं नीचे आता, पार्ट्स में इसको एक्यूमुलेट करने के लिए जाता। अगर मैं पूरा इन्वेस्टमेंट एक बार में लगा रहा हूं तो फिर मुझे शॉर्ट टर्म सपोर्ट या लॉन्ग टर्म सपोर्ट को क्लियर करके ही जाना चाहिए, बिना उसके नहीं जाना चाहिए। This should be in my mind, ये क्लियर होना चाहिए यहाँ पे। This is the strategy for HFCL for fresh investors. अब बात करते हैं यहाँ पे, is there any swing trade opportunity, यहाँ पे कोई स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी है क्या, तो उसका भी हम डिस्कस कर लेते हैं। राइट नाउ है, मैं आंसर लिखना चाहूंगा रुपीस 90 के ऊपर ऑलरेडी हो चुकी है। यस, यहाँ पे स्विंग की स्ट्रेटेजी है, लेकिन वो स्विंग फटाफट वाला स्विंग नहीं होगा, समय लेने वाला स्विंग होगा। उस स्विंग में यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल क्या हो सकता है उसको हम डिस्कस करेंगे। लेकिन ऊपर की साइड में जैसे मैंने आपको बता दिया 101 से 105 ये सबसे पहला होगा उस स्विंग में, और उसके बाद में 120 के आसपास का दूसरा, और 135 से 140 के आसपास तीसरा। अब ये स्विंग जो है ये लंबे टाइम का होगा, ये छोटा मोटा स्विंग नहीं होने वाला है, ये लंबे समय का स्विंग है। ऐसा नहीं है कि यहां पे आपने लिया और ये छोटा सा स्विंग होगा, नहीं, ये बड़ा स्विंग है। अगर आप छोटा स्विंग करना चाहें तो यहां से यहां आया या थोड़ा ऊपर गया तो आप प्रॉफिट बुक करके निकल गए अपने एडवाइजर से बात करके। लेकिन अगर आप पूरे टारगेट खाना चाहते हो तो थोड़ा समय इसमें लग सकता है, वो समय हमें देना होगा, मान के चलना होगा कि 4 से 8 मंथ लगते हैं तो इजीली हम उसको अलॉट करने के लिए तैयार है, क्योंकि हम रिटर्न भी तो शेयर में लगभग 50% के आसपास का एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो हमें समय देने के लिए तैयार रहना चाहिए, क्लियर होनी चाहिए। अब स्विंग ट्रेड में यहाँ पे क्या हो सकता है, देखिए फिलहाल इसको देखने के लिए मुझे एक बार डेली चार्ट देखना होगा, तो चलते हैं डेली चार्ट पे। यहाँ पे हम इसको कन्वर्ट करेंगे इससे डेली चार्ट पे। Let's have a look at daily chart. ये डाटा हम ऐसे ही रखेंगे। ये देखिए मैं डेली चार्ट आपके सामने कन्वर्ट करता हूँ। यहाँ पर देखिए, अब कभी भी स्विंग ट्रेड जो है वो ऐसे नहीं किया जाता। स्विंग ट्रेड के लिए हमेशा वेट किया जाता है परफेक्ट सेटअप का। राइट नाउ यहाँ पे कोई परफेक्ट सेटअप अभी नहीं है। मेरे लिए स्विंग के लिए बेस्ट टाइम होगा जब ये एक बार थोड़ा सा डिप दे दे, एक डिप मिल जाए और उसके बाद जब ये ऊपर जाए तो मेरे लिए स्विंग में बेस्ट मेरे लिए सेटअप बन सकता है। राइट नाउ मेरे लिए स्विंग का सेटअप नहीं है।
है तो होल्ड कर सकता हूं, समझो जिसके पास ऑलरेडी स्विंग के लिए वो होल्ड कर सकता है, but this point is not for one time swing की यहां पे डाल के बैठ गए सीधा जाने को ऊपर जाएगा, लेकिन बेस्ट किसके लिए, जिसके पास नीचे है। फ्रेश लेना चाहे तो उसे थोड़ा डिप का वेट भी हमेशा करना होता है। तो अगर मुझे स्विंग करनी भी होती तो भी मैं यहाँ पे सत्तर परसेंट या साठ परसेंट क्वांटिटी से करता, रिमेनिंग के लिए डिप का मैं वेट करता कि आए। और उस केस में मेरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट क्या होता, rupees seventy eight should be my important support, ये मेरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ पे हो जाता। इसके साथ अगर मुझे बैठना होता तो अगर मुझे थोड़ा बहुत टारगेट चाहिए तो एक सौ पांच और एक सौ बीस, और फिर लंबा चाहिए तो एक सौ पैंतीस से एक सौ चालीस की तरफ जाना होता, जिसमें मुझे समय डेफिनेटली देना पड़ेगा, बिना समय के वो नहीं होने वाला, इसको ध्यान रखिए। अठहत्तर के नीचे कंपनी का आना मतलब इन लेवल्स के नीचे कंपनी का आना एक बार के ट्रेंड को बिगाड़ देगा। कौन से ट्रेंड को? शॉर्ट टर्म के जो ट्रेंड होगा वो बिगड़ जाएगा। तो क्या पूरा कभी चार्ट चलेगा ही नहीं क्या? क्यों नहीं चलेगा? वापस कोई सेटअप बनेगा, वापस देखेंगे क्या प्रॉब्लम है, वापस नहीं देख सकते क्या कंपनी को, वापस देख लेंगे। इस तरीके से हमें इसको समझना होगा। लेकिन यहां पर सच्चाई क्या है वो हमने जानी कि एक्चुअल में मार्केट में सक्सेस का पिक्चराइजेशन होता है। This type of failures picturise नहीं किए जाते मार्केट में। अगर आप इसको ध्यान से देखें आपको पता चलेगा किस तरीके से stock में गिरावट रही थी, उसके रीजन जो भी रहे हो। उस टाइम डॉट कॉम बबल चला था ईयर टू थाउजेंड में आईटी का, तो उस वजह से बहुत सारी कंपनी में ऐसा हुआ था। इवन मैं आप लोगों को बताना नहीं चाहता, लेकिन चलिए मैं आपको बता देता हूं, इस कंपनी की वजह से इंडिया के कुछ बड़े कॉर्पोरेट हाउस के लोग, मतलब बड़े कॉर्पोरेट हाउस मतलब जिनके बड़े नाम हैं, उन लोगों ने सुसाइड का भी अटेम्प्ट किया था। अगर आप गूगल पे जाके सर्च करें कर सकते हैं, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा क्योंकि वो मेरे लिए एक थोड़ा सा इश्यू का काम हो जाएगा। कुछ लोगों ने HFCL जो है वो भारी क्वांटिटी में शेयर्स उठा रखे थे, वो इंडिया के बिग कॉर्पोरेट हाउस थे। Big corporate house in the sense कि उनका एक अच्छा बिजनेस है, वो उस टाइप के माल उस उस समय के वो बहुत बड़े लोग माने जाते थे। उन्होंने HFCL को भर भर के उठाया था और जो बड़े कॉर्पोरेट हाउस के ओनर थे उनके बेटे ने सुसाइड अटेम्प्ट भी किया था, या शायद सुसाइड कर भी ली थी, मुझे एग्जैक्ट जानकारी नहीं है। तो जब ये शेयर नीचे गिरा तो सिर्फ उन्होंने नहीं, बहुत से लोगों ने HFCL की वजह से सुसाइड अटेम्प्ट भी किए थे। This is also reality. अगर आप जाके पीछे हिस्ट्री में पेपर्स उठाएंगे, न्यूज़ देखेंगे तो आपको पता चलेगा। और मैंने तो ये सारी चीज़ पढ़ी हुई है, जब इस कंपनी में मैंने सबसे पहले पैसा डाला तब मैंने ये चीज़ पढ़ी थी, तो मुझे अच्छे से याद है। बट रियलिटी से मैंने आपको वाकिफ कराया है कि आने वाले समय में कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे, वो मैंने आपको दिखा दिए। राइट नाउ कौन से लेवल्स जो है वो इंपॉर्टेंट है उसकी भी हमने चर्चा यहाँ पे कर ली है। सो आई होप HFCL से रिगार्डिंग अब आपका कोई क्वेश्चन नहीं रहना चाहिए। Stock का ट्रेंड बुलिश है, कब ट्रेंड शॉर्ट टर्म में खराब होगा कब लॉन्ग टर्म में, सारा डिस्कशन हमने करा है। आई होप आपको सब कुछ समझ आया है। फिर भी कोई डाउट रहा हो, कुछ आपको पूछना हो, कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। अगले वीडियो में हमें मिलेंगे ही, लेकिन ऐसे एनालिसिस अगर आप सीखना चाहते हैं तो वेब एनालिसिस में आइए, जो कि one to one training programme है। एक समय में मैं एक ही इंसान को सिखाता हूँ। आप कनेक्ट होना चाहें तो हो सकते हैं। पहले डिस्क्रिप्शन में डिटेल देख लीजिए, फीस वगैरह देख लीजिए, और अगर इंटरेस्टेड हो तो इस नंबर पे Whatsapp करके अपना कॉल शेड्यूल आप करा सकते हैं और आप जानकारी ले सकते हैं कि वेब एनालिसिस कैसे होता है, किस तरीके से होता है, ये सारी जानकारी आप ले सकते हैं।
चैनल की डायमंड मेंबरशिप लेकर आप हमारे Whatsapp ग्रुप में आ सकते हैं, जहां आप अपनी तरफ से किसी भी stock के सपोर्ट या रेजिस्टेंस के ऊपर हमसे डायरेक्टली वार्तालाप कर सकते हैं। ध्यान रखिए, आप ही पूछेंगे, हम अपनी तरफ से वहां ना तो सब कुछ बताते हैं, ना कोई बाय सेल रिकमेंडेशन देते हैं, ना हम आपको कोई और तरीके का यहां पर आ, किसी stock को टिप देते हैं। ध्यान रखिए, हाँ, इंपॉर्टेंट मार्केट की अपडेट जो होती है वो मैं शेयर करता रहता हूँ, इंपॉर्टेंट जो अपडेट्स होगी वो मैं वहां डालता रहता हूँ। तो डायमंड मेंबरशिप आप लेना चाहें ले सकते हैं। साथ में अगर आप एसटीपी मेंबरशिप लेते हैं, जो कि एक चार्ट स्कैनर है, जहां किसी भी stock में जैसे कि HFCL है, अगर ये ब्रेकआउट करने वाला होता है तो हमारी तरफ से उनकी stock, उन stock का अपडेट आ जाता है जो ब्रेकआउट करने वाले हैं, उनका चार्ट हम आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं कि इन stock को देखो, स्टडी करो, और अगर आप काम करना चाहते हैं तो काम भी करिए, लेकिन स्टडी करने के लिए हम उन चार्ट्स को आपके साथ शेयर करते हैं, जिनको अगर आप देखना चाहें तो आपको एसटीपी चार्ट स्कैनर ज्वाइन करना पड़ेगा। अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।